पच्छमी राजस्थान के बाडमीर जिली में इन दिनों इस्पा सेंटर की आड में देव्यपार जोरों पर चल रहा है बार्ड मेर सहर बालोतरा सहर एभोम 15 में लगातार इस्पा सेंट्रों में अनेतिक गतीवीदियों की सुचनाय पुलिस को मिलती रहती हैं जिसके चलते बालोतरा D.Y.S.P. धनफुल मिना के नितरतों में पच्पद्रा में वाइट इस्टॉन नामयक एक इस्पा सेंटर पर दबिस दी गई जहां से अरनेतिक गतिविदियों में लिप चार यूवतियों तथा दो यूवकों को पीटा एक्ट के तहत गिरिपतार किया है D.Y.S.P. धनफुल मिना ने बताया कि इस इस्पा सेंटर में लगातार अरनेतिक गतिविदियों की सूचनाई मिल रही थी जिस पर एक बोगश ग्रहाक बेजा गया और जिसमें अरनेतिक गतिविदियों पाय जाने पर वाइट इस्टॉन नामक एक इस्पा सेंटर से चार एक दिल्ली की हैं और दोनों युवक सवाई राम और धनफुरी को गिर्पतार किया है फिलहाल पुलीस आगे की कारेवाई कर रही है आपको बता दें कि इसी परकार की इस्पा की आड में बाडमेर जिला मुक्षयले पर भी औरनेतिक गतिविदियों चल रही है अलंकि करीब एक दरजन से अधिक इसी परकार के इस्पा संचालित किये जा रहे हैं जिसमें कई युवाओं का जीवन बरबाद हो चुका है और उसके बावजूद पुलीस की कारेवाईयों के बावजूद इस परकार की गतिविदिया निरंतर चल रही है अब देखने वाली बात होगी कि बाड़ मेर में पुलीस इस परकार के अनितिक गति वीदियों पर कब अंकुष लगाती है इस पूरे मामले को लेकर बालतरा के डिवाई एसपी धनफुल मिना का क्या कहना है यह भी हम आपको सुनाते हैं पर कौन से एक में अब तक कारवाई की गई थी जरिये मोगवर सूचना मेली थी कि जो बालतरा पच्वद्रा मेगा ही पर निर कमल ओटल के पास भाई इस पर स्टोन है जिसमें अबेद ये देव्याबार के उचल रहा है इस पर है जे तीन के दुवारा है जे कारवाई बना करके बेचा बोकस ग्राग बना करके बेचार उसके जो उन्होंने उसके लिए एगरी होने पर हमारे दुवारा उस पर निया मनुसार दविश्दे करके महाचार लड़किया जो दोतों से जे लखनों की है एक कलकत्ता की है और एक दिल्ली की है और जो इसके संचालक है आपके बारे में जिले की है दोनों एक का नाम है जे जुमेन संचाला का धनपुरी दूसरे का नाम है सवाई राम इन छे उको जे पीटा एक्ट के तहते हैं जे तीन चार पांच है साथ डारा के तहते हैं जिनको ग्रफतार करके निया मनुस्थार थाना पच्वद्रापर मु